36 गर में चक्रवाती तूफान दाना, आज रायपुर सहित इन 12 जिलों में अलर्ट, बारिश के साथ गिर सकती है बिजली। ओडिशा से लगे हुए 36 गर के जिलों में तूफान दाना का असर आज देखने को मिलेगा। ओडिशा से लगते प्रदेश के जिलों में हलकी से मध्यम बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग ने 12 जिलों के लिए यलो अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में बारिश के साथ बिजली गिर सकती है। वहीं आने वाले 48 घंटों में प्रदेश के कुछ इलाकों में तेज हवाएं भी चल सकती है। मौसम विभाग के अनुसार तेज हवाओं की वज़े से कुछ इलाकों में पेड़ गिर सकते हैं। तो वहीं होर्डिंग्स और हलके स्ट्रक्चर पर भी असर पर सकता है। दाना तूफान के असर की वज़े से आने वाले कुछ दिनों तक राजधानी रायपूर सहित प्रदेश के कई हिस्सों में बादल छाए रहेंगे। मौसम विभाग के मताबिक आज रायपूर, बिलासपूर और बस्तर संभाग के जिलों में गरच्मक के साथ बारिश हो सकती है। इसके अलावा ओडिशा से लगे जिलों में भी हलकी से मध्हम बारिश देखने को मिलेगी। बतादे की चक्रवाती तूफान दाना आज उत्तरी ओडिशा और पश्चिम बंगाल के तटों पर टकरा सकता है। इस दोरान करीब एक सौ किलोमीटर प्रती घंटे की तफतार से हवाई चल सकती है। मौसम विभाग ने तूफान को लेकर अलर्ड जारी कर दिया है। मौसम विभाग का कहना है कि दाना का असर खत्म होने के साथ ही प्रदेश में गुलाबी ठंड दस्तक दे सकती है। 36 कर में सबसे कम तापमान नारायनपुर में दर्स किया गया, यहां 17 डिग्री न्यूंतम तापमान रहा, वही कोरबा 36.4 डिग्री के साथ सबसे गर्म रहा, आने वाले दिनों में प्रदेश के और हिस्सों में तापमान में गिरावट दर्स की जा सकती है। मौसम विभाग से मिली जानकारी के मताबिक रायपुर में आज हलके बादल छाए रहेंगे, देर शाम तक कुछ हिस्सों में गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। जिले में अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस और न्यूंतम तापमान 23 डिग्री सेल्सियस के करीब रह सकता है। खुद धन्यवाद